नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ tecno pova mobile में आप यहाँ पे कैमरा की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे कैमरा की फुल सेटिंग के बारे में बात करने वाली हूँ। तो यहाँ पे कैमरा की सेटिंग में आपका वीडियो मोड भी आ जाता है और कैमरा मोड भी आ जाता है। तो यहाँ पे मैं फुल सेटिंग बता देती हूँ आपको। तो कैमरा ओपन कर लेंगे और यहाँ पे AI camera है या फिर कोई सा भी कैमरा है, कैमरे के लिए एक ही सेटिंग लागू होती है और वीडियो के लिए एक ही सेटिंग लागू होती है। वो बात अलग है कि आपको यहाँ पे काफ़ी सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे दो ही चीज़ काम करती है, या तो वीडियो या तो फोटो। तो मैं वीडियो पे चली जाती हूँ और यहाँ सेटिंग पे चली जाऊँगी। तो यहाँ पे वीडियो के लिए जो भी सेटिंग होगी वो आपको देखने को मिल जाएगी। जनरल सेटिंग आपके दोनों चीज़ों के लिए अप्लाई होती है, कैमरा के लिए भी और वीडियो के लिए भी। तो जनरल सेटिंग यहाँ से आप कर लेंगे, जैसे कि शटर साउंड, अगर शटर साउंड यहाँ से आप ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑफ कर सकते हैं। तो आवाज़ आती है ना कैमरा पे जब आप कैमरा से फ़ोटो वोटो लेते हैं, तो यहाँ से कैमरा का साउंड मैं ऑफ़ कर दूँगी। और आई ऑटो फोकस पे अगर आप ऑन करेंगे तो यहाँ पे ऑटो फोकस आपका स्टार्ट हो जाता है और जो भी आपकी आइस वगैरह है उसको ये डिटेक्ट करके फ़ोटो लेता है। और कस्टम वॉल्यूम की आप जब इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका जो वॉल्यूम का की है इससे आपकी फ़ोटो खींचनी चाहिए इस टाइप से जब आप दबाएंगे, या फिर जूम इन जूम आउट होना चाहिए। तो ये आप देख लेंगे। तो मैं इसको शटर पे क्लिक कर दूँगी और इसके बाद नहीं, मैं इसको जूम पे क्लिक कर दूँगी, फिंगरप्रिंट वाला आपको बताती हूँ। और इसके बाद यहाँ पे स्टोरेज डेप्थ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी फ़ोटो जो है इंटरनल स्टोरेज में सेव होनी चाहिए या फिर आपके SD card में। तो यहाँ पे आप देख लेंगे। तो मैं इसको SD card में क्लिक कर दूँगी। तो यहाँ पे अलाउ कर दूँगी, इसको अलाउ कर दूँगी। तो आपकी जो भी फ़ोटोज़ वगैरह खींचोगे तो आपके SD card में जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे वाटर मार्क आपको हटाना है तो यहाँ से आप इसको बंद रहने देंगे, अगर लगाना है तो ऑन कर देंगे। तो वहाँ पे फ़ोटो के नीचे पोको पोवा tecno pova देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसको मैं ऑफ़ कर दूँगी। और यहाँ पे मैंने फिंगरप्रिंट सेंसर ऑन किया है शटर के लिए। जब भी यहाँ से मैं बैक साइड से ऐसे जो फिंगरप्रिंट है इस पर ऐसे क्लिक करती हूँ तो मेरी फ़ोटो खिंच जाती है इस टाइप से। तो आप देख सकते हैं वीडियो भी बननी स्टार्ट हो गई है फिंगरप्रिंट से। तो यहाँ पे आप इसे ऑन कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे वीडियो की क्वालिटी की बारी आती है। तो Video Quality आपको यहाँ पे कितनी रखनी है, 2K video shoot करनी है या फिर 1080p करनी है या फिर ये वाली करनी है। तो मैं यहाँ पे इस पे रहने दूँगी। और इसके बाद यहाँ पे अगर कोई भी गड़बड़ी हो जाती है आपके कैमरा में, कैमरा अच्छे से मतलब सेटिंग वेटिंग इसकी उल्टी पुल्टी हो जाती है, तो यहाँ पे आप रिस्टोर कर सकते हैं इसको। तो ये जो आपका कैमरे का सेटिंग है, जो भी सेटिंग आपने की होगी मैनुअली वो हट जाएगी और जो इसमें इंटरनल तरीके से आती है वो सेटिंग यहाँ पे ऑन हो जाएगी। तो यहाँ पे आप रिस्टोर भी कर सकते हैं। इसके बाद बैक कर देंगे। इसके बाद कैमरा की बारी आती है। तो कैमरा पे आप क्लिक करेंगे और इसके बाद सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे शटर साउंड सेम बताया था मैंने। ग्रिड चाहिए तो ग्रिड के ऑन करने से आपकी लाइनें आ जाती हैं कैमरे के ऊपर, जिससे क्या होता है ना, फ़ोटो की पोजीशन आपको जांचने में सहायता मिलती है। जैसे कि मैं आपको बता देती, आप देख सकते हैं ये ग्रिड, ये लाइनें होती हैं। तो कोई भी ऑब्जेक्ट मैं रखूँगी तो यहाँ पे आप इस टाइप से एंगल देख लेंगे कि हाँ ये सीधा है या टेढ़ा है, कुछ भी, ठीक है। तो यहाँ पे लाइनें हटानी है तो यहाँ से आप बंद कर देंगे। आई फोकस मैंने बता दिया था, लोकेशन यहाँ से ऑन रखनी है तो ऑन कर सकते हैं, और वॉल्यूम की तो मैंने आपको बता दिया था, जूम के लिए मैंने ऑन कर रखा है। और यहाँ पे टच कैप्चर अगर आप ऑन करना चाहते हैं तो यहाँ पे स्क्रीन पे कहीं पे भी आप ऐसे टच करेंगे तो फ़ोटो खिंच जाती है। और यहाँ पे वाटरमार्क मैंने बंद कर रखा है। और यहाँ पे पिक्चर साइज़ कैसी होनी चाहिए आपकी, इतना साइज़ का होना चाहिए पिक्चर या फिर इतना साइज़ का, तो मैं इस पे ही रहने दूंगी। और इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं 4:3 है, 1:1 है, और यहाँ पे ये वाला साइज़ है। तो ये आप देख लेंगे कि आपको किस साइज़ में चाहिए, तो मैं इस पे रहने दूंगी। और इसके बाद यहाँ पे डिले कैप्चर यहाँ पे आप ऑफ रहने देंगे, वरना ये टाइमर होता है 3 सेकेंड का, 5 सेकेंड का या फिर 10 सेकेंड का, तो मैं ऑफ रहने दूंगी। इंस्टेंट फ़ोटो खिंच जाएगी आपकी। और इसके बाद स्टोरेज की बारी आती है। स्टोरेज तो मैंने आपको बता ही दिया है, SD card मैंने सेलेक्ट किया है ताकि मेरी फ़ोटो वगैरह SD card में सेलेक्ट हो। और यहाँ पे फिंगरप्रिंट से मैंने फ़ोटो ऑन कर रखा है, जैसे मैं फिंगरप्रिंट से यहाँ पे ऐसे करके फिंगरप्रिंट लगाऊंगी, फ़ोटो क्लिक हो जाएगी मेरी, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे आपको रिस्टोर का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो रिस्टोर पे क्लिक कर देंगे तो सेटिंग आपकी वैसी हो जाएगी जैसी आपको फ़ोन की तरफ से दी जाती है। आपके द्वारा की गई सेटिंग यहाँ से सारी हट जाएगी। तो कोई प्रॉब्लम आती है तो आप रिस्टोर कर सकते हैं। इसके बाद आप बैक कर देंगे और यहाँ पे अगर बुके वगैरह में कुछ और सेटिंग दे रखी होगी तो आप कर लेंगे, वैसे तो नहीं दे रखी होती है, यहाँ पे सिर्फ दो ही सेटिंग मायने रखती है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे सेटिंग कर लेंगे। और यहाँ पे अगर आपको कैमरा को फुल स्क्रीन में करना है तो यहाँ पे आप क्लिक करके ऐसे क्लिक कर देंगे तो ये फुल स्क्रीन में हो जाएगा। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।